मुवी की स्टार्टिंग होती है दो आत्मियों से जो एक कष्टी में बैठे होते हैं या अब इसमें कोई बात कह रहे होते हैं जिससे हमें पता चलता है कि इमेंसे एक आत्मी Great Inventors के क्लब का मेंबर बनना चाहता है तब ही वो पानी में मुझूद नई नई Specials की कोश करता रहता है यानि उन्हें ढूनता रहता है अब ये आदमी जो के Great Inventor बनना चाहता है इस कनाम Lionel होता है तब ही अचाहने की दिनों देखते हैं कि पानी में एक अचीब और खरीब creature है जो कि काफी उंची और लंबी है वो Lionel के साथी को अपने मुझ से उढ़ा लेती है अब उसकी चाहन जैसे दिसे करके तो बच जाती है पर इसका ये बुरा असर होता है कि वो Lionel का साथ चोड़ जाता है अब Lionel चावापिस आता है तो वो काफी उधास होता है लेकिन तभी उसे एक लिटर रिसीव होता है जिसमें ये लिखा होता है कि अगर Lionel ने एक ऐसी species को टून डाला या ये प्रूफ कर दिया कि वाभी भी एक्सिस्ट करती है तो उसे Great Inventors के क्लब का मेंबर बना दिया जाएगा ये पर कि लिउनल बहुत जादा खुश हो जाता है क्योंकि उसके पास एक पाउं बड़ा हुआ था जो उसी species का था या यूं कहलें कि उस species के रिमेंज थे अब वो ये पाउं लेकर उस क्लब में पहुशता है जहां उनके लीडर से मुलता है तर उनका लीडर ये मानने से इंकार करतेता है कि ये असली पाउं है और उस पाउं को तोड़ देता है यानि यूनल के पास जो प्रूफ था कि species exist करती है उसना इस प्रूफ को भी खतम कर दिया था जिसके बाद लिउनल का बहुत दिल दुखता है कि वो लोग उसे क्लब का मेंबर भी नहीं बना रहे थे तो यहां पर लिउनल अहीं चालेंज करता है और उसे प्रूफ करता है कि वो जल्दी एक नई प्रूफ के साथ दोड़ेगा और इसके बदले में उन लोगों को इससे क्लब का मेंबर बनाना होगा जो इस पर वहां का लीडर भी मान जाता है लेकिन भी हमें दिखाया जाता है कि लीडर अकेले में होता है और वो लिउनल की बातों से काफ़ी परिशान आगया था तो अपने असिस्टेंट से कहता है कि इस से पहले कि लिउनल वापस लोड़ेग उसे जान समार दो असिस्टेंट भी खबरास आजाता है कि इसी भी क्या बात हो गई पर अब दो से लिउनल को दिखाया जाता है और यह भी बताया जाता है कि जिस स्पेशिस की बात हो रही है वो कोईवार नहीं बलके गोईला के दिखने वाला एक बिगफूट क्रेचर है और जो पूफ लिउनल के पायस था वो इसके फोट přिण गेंदर सकूप्चर बनाया गया था यानि जहां कहीं उसे उसका फोट पृप्रिंट डिखाए दिया उसनों सकेंदर प्लासर आफ पेड़िस पर उसका सकूप्चर बना लिया पर लीडियल उसकी बात का यकीन नहीं किया यह समझते हुए कि शायद इसको बनाने वाला यह खुद ही है अब यहाँ पर लियोनल एक बहुत बड़े जंगल में पहुंचाता है और यहाँ पर वो काफी जादा सफोर तेह करने के बात आया था यहाँ आते ही उसे वो बिगफोट दिखाई देता है जिसकी शकर कोरिला जैसी थी पर यह क्या इससे पहले कि लियोनल उसे पुकारता वो यहाँ का माम में लेता है लियोनल कहता है तुम्हें मेरा नाम कैसे पता है क्या तुम बोल सकते हो तो वो बिगफोट आगे से कहता है हाँ ना मैं बोल भी सकता हूँ और पोल भी सकता हूँ लिगफोट उसे कहता है और उसे चेक करने लग जाता है पर तभी वो बिगफोट उसे कहता है कि तुम्हें एक रास की बात बता हूँ तो लिगफोट उसे कहता है और क्यों नहीं, बोलो, बिक्फुर्ट उसे बताता है, कि जो लिटर तुम्हारे पास है, कि तुम्हें उस क्लप का मेंबर बना दिया जाएगा, वो तर असल उस लीडेर ने तुनहीं लिखा, वो लेटर में तुनहीं लिखा है, यूनल के लिटा है, तभी में तरी शान हो र कि हम अभी इस दुनिया में मौजूद हैं, तुम ही मेरे मदद को आ सकते थे, इसलिए मैंने तुम्हें यहां पर बिलाया, यूनल उससे बूचता है, लेकिन तुम मुझे यहां पर क्यों बलाना चाहते थे, तो बिक्फुर्ट उसे कहता है, तुम देख सकते हो, मैं यहां लेन देना नहीं, मैं अखेला रहता हूँ, मुझे बस मेरे कुसं से मिलवातो, क्या, तुम अने टुनने में मेरी मदद करोगे, तो लेनल आके से कहता है, मैं यहां तुम्हें टूनने आया था, और इस पार का फूफ उस लीडर को देने आया था, कि तुम एक्सिस्ट करते हो, और जब मुझे मेंबर बनाते का, तुम्हें पस स्यादा अथोरिटी होगी, और उसके बात मैं तुम्हें तुम्हें टूनने में हल्प सरूर करनगा, अब इस पार पर बिगफुर्ट मान जाता है, अब लिएनल उस बिगफुर्ट का नाम मिसंग लेंग फुरता है, क् लेकिन जैसे ही उसकी तरफ वरता है, तो लिएनल भी उससे फायर शुरू करतेता है, अब उन दोनों में हाता पाई, यानि लगाई हो ही रही होती है, कि तनी रहां पर एक टॉप मिसंग लेंग, यानि बिगफुर्ट पर भॉंक ना शुरू करतेता है, पर मिसंग लेंग अब भी भी बाहर खड़ा, लिएनल की बाते सुन रहा होता है, यहां पर लिएनल ये फैसला ले चुका होता है, कि वो प्रूफ करने की बिज़ाए, मिसंग लिंग को फोरें से पहले, उसके साथ को उसमर आएगा, अब यहां पर उसका कॉस्ट्यून भी यानि उसकी ड्रे इस प्रावरिग कोरे होते हैं, और जिस घयर मे वो जा रहे होते हैं वो लिएनल की बेश्ट्रेंट का गार होता है, जो वो वहां पर उश्याता है तो, उसकी वाइफ से म oily हूं उसके वाइफ उसे लारास होती है और कहटी है कि मेरे हस्बेंट गनी तुहाने बेस्ट्रेंट की टेथ हो चुकी है तो मुते उसके फ्यूनरल पर भी नहीं आए पर लियोनल उसे माफी माँता है और कहता है कि मुझे चीज की जरूरत है और वो है हिमालिया का मैप यह वो जगा है जहां बर बिगफुट के कुजन्स रहते हैं पर वो लेडी उनसे कहती है कि मैं उस मैप को नहीं देख पाई वो मैप मेरे हस्बें के लोकर में है और वा भी तक सेफ है पर मैं उसे निकाल नहीं सकती यह कहकर वो उन दोने को घर से निकाल देती है और पुछ सोने चले जाती है लेकिन यूनर और मिसिंग लिक तो उसे ही लेने आये थे आवो रात को चुपके से उस घर में दुबारा एंटर होती है और लोकर को खुलने की कुशिश करते है लेकिन उनके शोर की वज़ा से उस लेडी की आँख खुल जाती है वो पीशे बीशे इनके रूम में आती हार उन पर अटैक करने की कुशिश करती है जिसकी वज़ा से वो लोकर करकी से बाहर किर जाता है और साथी साथ यह तुने में खिरकी से बाहर जंप करती उस टूटी हुए थी जोरी यह उस टूटी हुए लोकर में से वो मैप लेकर भाग जाते है अब सुबा लियूनर और मिसिंग लिंग में स्टेशन जाना था ता कि वो अपने सिटी वापस जा सकी लेकिन उनसे पहले ही वहां वो लेडी आ जाती है अब उनको पकड़ने वाली होती है लेकिन उसको मिलते ही नहीं किमके उन दुरों ने अपना रूप बदल रुखा होता है पर तबी वहां पर फारिंग स्टार हो जाती है और ये फारिंग वही कैक्स्टर कर रहा होता है तो अब लेडी समझ चाती है कि लोगों के जान को खत्रा है और इन लोगों के लिए उस तकापर पहुंचना बहुत जरूरी है जिसके लिए वह यहां पर नैप लेने आया है तो वह लेडी खुदी उस गैंक्स्टर का सामना करती है उस पर फारिंग करके और उनको चक्मा देते हुए ये लोग छुप जाते है और अब ये तीनों मिलके रिसार्ट करते हैं कि ये तीनों में हिमालिया के चरफ एकठे जाएंगे यहां पर बुरास्ते में बाते करने लग जाते हैं वो लेडी अपने इसमन की बाते कर रही होती है कि अगर आज वो जिंदा होते तो अपने फ्रेंग को देख कर याँ पर बहुत खुश होते फिर अपने एक पोर्ट में जाना था जिसके जो हिमालिया तक ट्रावल कर सके लेकिन यहां पर वो गैंग्स्टर बुनका पीशा करते करते आहीं चाता है फिर हम देखते हैं कि रात की टाइम लियोनल और मिसंग लिंग अब इसमें बाते कर रही होते हैं लियोनल उसे कह रहा होता है कि कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें तुम्हें एक घर पहुच जाओंगा जिसको सुनकर मिसंग लिंग बहुत खुश हो जाता है तो तभी पीचे से वो गैंग्स्टर उस लेडी पर कन पॉइंट कर लेता है लियोनल जैसे यह देखता है तो उसे बचाने के लिए आगे होड़ता है और मिसंग लिंग बहुत के मदद करने के लिए आगे आजाता है फूथ अपना सर पीट के रह जाता है कैसा कैसे हो गया अब मैं खोद उने रोखूंगा उधर यह तीनों इंडिया पहुँचुके होते हैं जहां पर हिमालियन व्रेंज है लेकिन यहां पर हमें दिखाया जाता है कि वो गैंग्स्टर अभी भी इनका पीशा कर रहा है और उसने किसी जहां से इनके पते का पता लगा लिया है अब यह लोग वहां के रिसिडेंस के बास जाते हैं जिनमें एक बिए उरत भी होती है अब वहां पर जाकर यह लोग खाना खाना रहती है और मिसंग लिंग वहां पर कोपर के बने हुए कुछ प्रेट्स खाना लगता है और वो इनको डिलिशियोस कुप्रीस कह रहा होता है अब यहां पर यह सारी लोग उस बोड़ी औरत से उस जगा के बारे में पूछना लगते हैं जहां पर मिसंग लिंग के जैसे दिखने वाले स्पेशियोस रहते हैं पर वो बोड़ी औरत इन्हें उस जगा कर बताने से मना कर देती है और कहती है कि तुम लोगों का उस जगा से कुई लेना देना नहीं पर यहां पर में में सिनलिंग अपना कॉस्ट्यूम यानि पने कपड़े उतार देता है और कहता है कि मेरा है लेना देना यह देखर को पिचारी पूरी और प्रहोश पुशाती है पर जब उसे होश आती है तो वह अलाओ कर देती है कि यह लोगों उस जगा पर जा सके साथ ही साथ उपनी बेटी को इनके साथ बेचती है कि जाओ उन्हें उस जगा तक छोड़ा हो ताके लिए असानी रहे अब पीछे से स्मूरी और पके पास वही कैंसर उसको साथ ही आता है और वो उनसे उनकों के प्रते के बारे में पूछता है लेकिन जब उन्हें नहीं बताती है तो उन्हें डिफरन तहां की ब्लाक मेल करने लगता है यानि उन्हें धिम्की देने लगता है कि हम आखको और आखके बेबी उसको जान से मार देंगे उधर हम देखते हैं कि मिसिंग लिंग अपने साथियों को देख लेता है तो उन्हें देखते हैं बहुत खुश होता है तो यहां अधास बात ही होती है कि मिसंग लिंग को देखकर कोई खुश नहीं होता फिर इसके बाद वो वहां के बॉस के बास यानि मास्टर के बास चाते है वो मास्टर उनसे कहता है तुम लोग यहां पर क्या कर रहे हो तो लियोनल उसे बात करने रख जाता है वो कहता है कि हम यहाँ पर कोई लड़ाईय、 कोई कबजा करनी नहीं आए और अपसे कोई खासाना माँगने आए है बिल्कि हम आपका साथी, आपका कजिन आपकी पास चोलनी आए है वो मास्टर कहता है, को अपसा कजिन हमारी families यहां पर पूरी है तुम किस के बात कर रहे हो धवीर मुसिंग लिंग उठ खड़ा होता है और कहता है मैं, मेरी शकल देखिए मैं आप है लोगों से मिलता जुलता हूँ और आप से खोया हूँ यानि मैं आप लोगों से बिच्छर किया था तो वो मास्टर कहता है मेरे साथ फजूल बाते मत करो वोने इस जगा पर बंग करवा देता है जो कि कहरा खड़ा होता है यहां पर मुसिंग लिंग काफे उतास हो जाता है वो पापर मास्टर के उस बात को सोच रहा होता है कि तुम इस जगा के लिए नहीं हो तुम सही सोच रहे हो, तुम इस जगा के लिए नहीं बने, बड़के इसे पहतर जगा डिसर्फ करते हो, और अब उतीनों जैसे तैसे करके उस गटे से बाहर निकलाते हैं, अच्छा सो रास्ता आता है, जो कि एक स्टों प्रिच का होता है, तो यह तीनों पने सामने उसी इस डूटकर किंग्डने लगज जाता है, बाकी से अपने जान पचा कर टाइम से भागड शाते हैं, पर वह सॉच के साथ यह निचे लटक जाता है, और अपने एंट को पहन चाता है, अब एतर यह यह तिनों भी प्रिच से लटक जाते हैं, लेकिन अच्छी बात भी होती है कि इन लोगों निक तुझे को रिसी से बान रहा हुता है। लिओनल के पास रिसी नहीं आंधी सवजा से उस प्रिष के साथ लटका होता है। पर तब उसके पर वो गेंस विरा जाता है जो से नीचो गिराने की कोशिश करता है। तो लियनन उसे केंच करटने साथ लिर्का लेता है यानि प्रिज के उसी हिस्से पर जहां पर वो खुद लिर्का हुआ है लेकिन कुछ ही दिर में वो खुद भी स्लिप हो जाता है पर लेकिली मैसिंग लिंग के पाउं को बगड़ लेता है अब इसी दोरहन उस प्रिजी पर वहाँ सा बर्व का टुकडा होता है और उस गैंग्स्टर के मूँ पर गरता है जैसे उसको कंकर चूट जाता है और वो भी अपने लेटर के तहार नीचे गिर्शाता है अब मिसंग लिंग के पास तो रसी होती है तो वो जैसे दो सकर के बर्श के उपर आजाता है और उसी रसी से लेडी और लेटर को भी उपर खीश लेता है इसके बाद दोनों में सुला हो जाती है यानि यहां पर मिसंग लिंग समुझ चुगा था कि लेटर वाकर यव उसके साथ समझेगर है और उसे लिप जादा अजीज नहीं है बलके मिसंग लिंग की खौहिश जादा अजीज है कि वो असल में चाहता क्या है अब यहां पर वो लेडी उन से कहती है कि मैं जिती मदद कर सेती थी मैंने कर दी अब मुझे खर चाना होगा अब उसके चाहते हैं लिउनल और मिसंग लिंग में डिसाइट करते हैं कि वो दोनों भी एक साथ रहेंगे और उने भी अगर चाना चाहिए क्योंगे वो दोनों काफे अच्छे दोस बन चुके थे इसके बाद हैं मिसंग लिंग को लिउनल की गरे में देखते हैं वो दोने कसाथ काफे खुश होते हैं और इसी के साथ ये मुझे यही बेहन हो जाती है